Hello everybody, welcome back to my channel Niraj. तो ये आपकी सीरीज़ चल रही है, आपको पता है थर्टी क्वेश्चंस की सीरीज़ चल रही है। हम डेली आपको क्वेश्चंस करा रहे हैं फिजिक्स, chemistry और बायो के, जो थर्टी थर्टी क्वेश्चंस होते हैं। तो आप मेजरली बोल रहे हो मेरे से कि मैम फिजिक्स और chemistry के ज़्यादा कराइए हमें क्वेश्चंस, बायो की इतनी नहीं ज़रूरत है हमें, और थियरी सेट कराइए। तो मैं कोशिश करूँगी कि आपकी थियरी भी करा दूँ इसमें, जैसे कि आपकी फिजिक्स और chemistry स्ट्रांग हो जाए। ज़्यादा ज़्यादा हाई लेवल नहीं आता है, जैसे कि आप सोच रहे हो कि नीट के लेवल का या फिर एम्स के लेवल का नहीं आता, बिल्कुल भी मॉडरेट क्वेश्चन होते हैं और आप ना मॉडरेट और इजी के बीच में आता है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपके आते हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि आपकी थियरी है जो वो भी कंप्लीट करा दूँ आपकी फिजिक्स और chemistry की। तो मैं जल्दी से जल्दी आपकी जो थियरी है वो भी लेके आने वाली हूँ, जैसे कि आपके क्वेश्चन भी साथ में हो जाया करेंगे और थियरी भी आपकी हो जाएगी, ठीक है। और मैंने ये कम्युनिटी पोस्ट डाली थी, तो उस पर आपने बोला था कि मैम हमारे लेक्चर भी हमें दो, लेक्चर भी हमें चाहिए और प्लस हमारी जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है mcq वो भी हमें चाहिए। तो मैं वैसे ही करूँगी, आप चिंता मत करो, आपके लेक्चर भी आएंगे और एमसीक्यूज़ भी आएंगे आपके, ठीक है। चिंता मत करें आप, किसके क्लास के लेक्चर जो आपकी थियरी होती है उसके। और बाकी आपको पता है ये जो चल रहा है आपका कौन सा चल रहा है, डे कौन सा है आज, तो ये है आपका हैशटैग डे, हैशटैग डे सेवनटीन, ठीक है। ये आपका आज का दिन है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन देख लेते हैं हम सबसे पहले। क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपसे, बोल रहा है the most pure form of carbon among the option is, इनमें से कौन सी आ, कार्बन की मोस्ट प्योर फॉर्म है, तो वो कौन सी होती है बेटा आपकी होती है ग्रेफाइट। आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा टू सेवेंटी का। इसमें थर्टी क्वेश्चन होंगे, आपको याद रखना है, ठीक है। और देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि बोल रहे हैं आपसे which of the following is are usually not an air pollutant. इसमें से कौन सा क्वेश्चन, कौन सा आ, क्या है गैस है जो एक पॉल्यूटेंट की तरह काम नहीं करता है, एयर पॉल्यूटेंट की तरह काम नहीं करता है, तो वो कौन सा होता है, वो आपका हो जाएगा डी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका कि हाइड्रोकार्बन, ठीक है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन वो उस पर बोल रहे हैं टू सेवेंटी टू कह रहे हैं which of the following is used as a lubricant. Lubricant की तरह कौन सी चीज़ हम यूज़ कर रहे होते हैं, तो वो हमारी गैस होती है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट कह रही हूँ, गैस नहीं मतलब <laughs> ग्रेफाइट होता है जो लुब्रिकेंट की तरह यूज़ कर रहे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवेंटी थ्री बोल रहे हैं two seventy three, which of the following gas is used in cigarette lighter. जो सिगरेट के लाइटर होते हैं, सिगरेट वाले जो लाइटर होते हैं, सिगरेट से चलाते हैं हम, तो उसमें कौन सी गैस हम यूज़ कर रहे होते हैं, तो वो यूज़ कर रहे होते हैं हम ब्यूटेन गैस, ठीक है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवेंटी फोर कह रहे हैं two seventy four, graphite is used in atomic piles. तो ये ग्रेफाइट कैसे यूज़ की जाती है एटॉमिक पाइल्स में, वो आपको बतानी है, तो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा इसमें कि आपकी एज अ मॉडरेटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पॉइजनस जो गैस होती है present in fumes of motor car is. So चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टू सेवेंटी फाइव बोल रहे हैं आपसे poisonous gas present in fumes of motor car is. तो जो पॉइजनस गैस होती है फ्यूम्स के फॉर्म में पाई जाती है मोटर कार्स में, तो वो कौन सी होती है, तो वो आपको बताना है। तो वो कौन सी होती है बेटा, वो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा पॉइजनस गैस होती है, आपको पता होना चाहिए। और इसकी वजह से ना जो हमारे हमारे अंदर अगर चली जाती है कार्बन मोनोऑक्साइड, जैसे धुआं होता है, तो इसकी वजह से जो हमारी हीमोग्लोबिन होती है वो इसे पकड़ लेती है, ठीक है। Two hundred two thousand times ही ज़्यादा स्ट्रांग होती है ऑक्सीजन से। तो ऑक्सीजन रिप्लेस हो जाता है हमारी हीमोग्लोबिन से, क्योंकि हीमोग्लोबिन जो हमारे एक हीमोग्लोबिन है वो चार मॉलिक्यूल को कैरी कर रहा होता है, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को। तो जब ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को ये कैरी कर रहा होता है चार, तो ये जो गैस है सी ओ, ये बहुत स्ट्रांग होती है, तो वो चार मॉलिक्यूल हट जाते हैं और ये लग जाती है, इसलिए पूरे हमारी बॉडी में जहर मतलब पॉइजनस गैस तो है, ऑब्वियस सी बात है, तो पूरी बॉडी में जो हमारी में है वो गैस फैल जाती है और गैस फैलने की वजह से हमारी डेथ तक हो जाती है, बहुत ही घातक होती है गैस, ठीक है। तो आपको याद रखना है। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट, बोल रहे हैं which one of the following gases dissolved in water to give acidic solution. तो इनमें से कौन सी गैस है जो क्या होती है, डिजॉल्व हो जाती है वाटर में और एसिडिक सॉल्यूशन देती है, तो वो कौन सी है, कार्बन डाइऑक्साइड, आपका सी ओ टू इसका वो हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। जस्ट मिनट, मैं इसे टिक लगा दे रही हूँ, सी ओ टू आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोल रहे हैं कि केमिकली फॉस्जीन जो गैस होती है इस उसको क्या बोलते हैं हम, तो उसे बोलते हैं हम कार्बोनाइल क्लोराइड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं which of the following is present in maximum amount in acid rain. तो मैक्सिमम अमाउंट जो होता है एसिड रेन में वो किसका होता है वो आपको बताना है, तो वो होता है आपका एच सी एल का, सबसे ज़्यादा मैक्सिमम अमाउंट होता है किसका, आपका, सॉरी बेटा, H two S O four का, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा अमाउंट होता है किसका, which of the following is present in maximum amount in acid rain, तो वो होती है H two S O four, सबसे ज़्यादा इसका अमाउंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोल रहे हैं कि which of the following element is a semiconductor. इनमें से कौन सा एलिमेंट है जो सेमी कंडक्टर होता है, तो वो आपको बताना है, तो वो ऑप्शन हो जाएगा आपका सिलिकॉन, सेमी कंडक्टर होता है आपका। Next question, which of the following element is used in solar cell. इनमें से कौन सी चीज़ है जो सोलर सेल में यूज़ की जाती है, तो वो सिलिकॉन ही यूज़ कर जाती है आपकी सोलर सेल्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है ग्लास is a, glass क्या होता है, तो ग्लास एक क्या है, ग्लास एक है आपका नॉन क्रिस्टलाइन एमॉर्फस सॉलिड होता है हमारा ग्लास, ठीक है, आपको याद रखना है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं percentage of lead in lead pencil is, तो जो लेड की पेंसिल होती है उनमें परसेंटेज लेड की कितनी होती है वो आपको बतानी है, तो वो होती है आपकी जीरो परसेंट लेड होता है उसमें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, formula of tear gas is, tear gas का वो जो रोने वाली गैस होती है, आंसू वाली गैस, उसको क्या बोलते हैं, तो आपको पता है हंसने वाली गैस एन टू ओ होती है। और आपकी जो टीयर गैस होती है वो कौन सी होती है, वो होती है आपकी C L three N O three. तो जो हंसने वाली गैस होती है बेटा वो ये होती है, ये हंसने वाली गैस है, लाफिंग गैस बोलते हैं इसको, लाफिंग गैस, ठीक है, याद रखना है आपको। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं आपसे which of the following gases has colour, इनमें से कौन सी गैस में कलर होता है, तो वो आपको बताना है, तो वो होता है आपका क्लोरीन, क्लोरीन अपने पास में एक कलर रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 85 बोल रहे हैं कि the compound used as refrigerant is, तो आपको बताना है इनमें से कौन सा कंपाउंड है जो रेफ्रिजरेटर में हम यूज़ कर रहे हैं। रेफ्रिजरेटर का मतलब होता है फ्रिज, फ्रिज का बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो इसमें से कौन सी गैस है जो यूज़ कर रहे होते हैं, कंपाउंड यूज़ कर रहे होते हैं हम, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कह रहे हैं कि अभी तो बेटा देखो अभी ये जो गैसेस हैं अब हटा दी हैं रेफ्रिजरेटर से, जो फ्रिज होता है उससे। अब हम ना अमोनिया यूज़ कर रहे होते हैं, उसमें अमोनिया यूज़ कर रहे हैं आजकल, ठीक है। तो इससे क्या है, हमारा जो ग्लोबल वार्मिंग है वो नहीं बढ़ पा रही है, या फिर कह सकते हो आप कि जो आपके कार्बन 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 क्लोरोफ्लोरोकार्बन है वो रिलीज़ नहीं होती है उनसे, तो इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोल रहे हैं कि cement factory works are prone to, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा साइटोसिलिकोसिस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है sugar of lead is, sugar of lead is क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका C P B C H three C double O का होल ट्वाइस। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं the fume of N O two are dash in colour, जो फ्यूम होते हैं हमारे एन ओ टू के वो कैसे होते हैं, वो ब्राउन होते हैं, ब्राउन कलर के होते हैं। जैसे एन ओ टू क्या है, जैसे आप पॉल्यूशन में जाओगे आप, ठीक है, तो पॉल्यूशन जैसे गाड़ियों का पॉल्यूशन है, व्हीकल पॉल्यूशन होता है, तो उसमें अगर आप जाएंगे तो कुछ टाइम के बाद ना जो एन ओ टू है, जो गैस बनी है ब्राउन ब्राउन, वो दो एकदम मतलब क्या हो जाती है, कलरलेस हो जाती है कुछ टाइम के बाद में। तो ये चीज़ मैंने एक लेक्चर में आपको बताया अभी, तो आपको याद रखना है, ठीक है, तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं आपसे two eighty nine, two eighty nine कह रहे हैं आपसे कि, कह रहे हैं टू एटी नाइन कि the three element most use in chemical fertilizer are, तो इनमें से कौन सी चीज़ है, तीन एलिमेंट हैं जो केमिकल फर्टिलाइज़र में हम यूज़ कर रहे होते हैं, तो वो होती है आपकी नाइट्रोजन, पोटेशियम और फॉस्फोरस। आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following oxide of nitrogen is also known as laughing gas. अब देखो लाफिंग गैस का आ गया कि नहीं आ गया, सभी को पता होगा, तो ये वाला ऑप्शन आप मुझे आंसर करोगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोल रहे हैं, टू नाइन्टी वन बोल रहे हैं, atomicity of phosphorus is, atomicity phosphorus की क्या होती है, तो वो होती है आपकी फोर, आपका आंसर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, phosphorus is kept in, phosphorus किस में कैप्ट करते हैं हम, तो फॉस्फोरस को हम किस में कैप्ट करते हैं, उसको हम कर रहे होते हैं कैप्ट कोल्ड वाटर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि बोल रहे हैं आपसे which of the following is used as anaesthetic, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, एन टू ओ, याद रखना है आपको। फिर देखिए next question, the phosphorus use in the manufacture of safety जो मैचस्टिक होती हैं उसमें, तो कौन सी फॉस्फोरस हम यूज़ कर रहे होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका रेड फॉस्फोरस, याद रखना है आपको। जो सेफ्टी माचिस होती हैं अपनी, मैचस्टिक बोलते हैं उनको, तो उनमें कौन सी फॉस्फोरस हम यूज़ कर रहे होते हैं, हम रेड फॉस्फोरस यूज़ कर रहे होते हैं, आपको याद रखना है अच्छे से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है आपसे टू नाइन्टी फाइव, कह रहे हैं कि थर्टी क्वेश्चन होंगे आपके इसमें, ठीक है, याद रखना, थर्टी क्वेश्चन की सीरीज चल रही है। ऑक्सीजन वॉज डिस्कवर्ड बाय, तो ऑक्सीजन किसने डिस्कवर किया था वो आपको बताना है, तो वो कौन थे, पिस्टले थे जिन्होंने ऑक्सीजन को डिस्कवर किया था। पिस्टले आने पढ़ा होगा आपने, किस में पढ़ा होगा, उसमें पढ़ा होगा जो आपके आ, कौन सा था, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में, मतलब प्लांट फिजियोलॉजी में आपने पढ़ा है ये, ठीक है। तो उन्होंने ही प्रिस्टले ने ही ऑक्सीजन को क्या किया था, डिस्कवर किया था। फिर देखिए 296 सल्फर मॉलिक्यूल, सल्फर मॉलिक्यूल क्या होता है ये आपको बताना है। तो सल्फर मॉलिक्यूल तो सभी को पता है कौन सा होता है, कि वो एस एट में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोल रहे हैं कि आ, जो ब्लीचिंग एक्शन होती है ऑफ एस ओ टू की इस ड्यू टू किस वजह से होती है, तो वो होती है रिडक्शन की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहे हैं कि which one of the following is a cause of acid rain, इनमें से कौन सी चीज़ है जो कॉज करती है एसिड रेन को, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका सल्फर डाइऑक्साइड। जैसे मैंने आपको बताया है, याद भी करवाया, आसान, ठीक है, आसान। तो आ से क्या हो जाएगा, एसिड रेन, एसिड रेन हो जाएगा, और सान से क्या हो जाएगा एस ओ टू, और ना से क्या हो जाएगा एन ओ टू, ठीक है। तो ये दो गैस होती हैं मेजरली जो पार्टिसिपेट कर रही होती हैं एसिड रेन में। Last but not the least question आपसे कह रहा है कि which is known as oil of vitriol, इनमें से कौन सी चीज़ है जो ऑयल ऑफ विट्रियोल के नाम से जानी जाती है, तो वो हमारा हमारा H two S O four होता है जो ऑयल ऑफ विट्रियोल के नाम से जाना जाता है। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये वाला जो है आपका 291, ये आपका प्रीवियस PYQ रह चुका है, कौन सी ईयर में, 2022 में, ठीक है। तो आपको याद रखना है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको मुझे भी करवानी है, मैं आपको करवा दूँगी, चिंता मत करो आप, क्योंकि मैं ऐसे कैप्चर कर लिया करूँगी आपके लिए जो थियरी है वो, और आपको पढ़ा दिया करूँगी, ठीक है। आप चिंता मत करो बिल्कुल भी। तो आज ही, आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching, my take care, love you all.